IP University के अंदर CUET स्कोर के बेसिस पे bba कोर्स में किस तरीके से एडमिशन मिलता है, इस बारे में आज हम बात करने वाले हैं। कौन कौन से कॉलेजेस है जिसमें आप एडमिशन ले सकते हैं, कितना मिनिमम स्कोर चाहिए होगा, क्या कॉम्बिनेशन चाहिए होता है, इस बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो अगर आप भैया आपका CUET के अंदर लो स्कोर आया है, आपको bba कोर्स करना है, दिल्ली से करना है, और अगर आपने इनका एंट्रेंस एग्जाम मिस कर दिया था तो आपके पास CUET के एग्जाम के बेसिस पे एडमिशन लेने का मौका आज की डेट में है और आप यहाँ पे अपना एडमिशन ले सकते हैं। तो समझेंगे इसका admission process किस तरीके से होता है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को कोर्सेज बताता हूँ कि भैया कौन कौन से कोर्सेज के अंदर IP University जो है डील करता है। पहला है bachelor of business administration BBA, जो कि आपका जनरल कोर्स होता है। देन उसके बाद आपके पास एक स्पेशलाइजेशन है BBA in banking and insurance, ठीक है, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस का ऑप्शन आपके पास है। Computer aided management BBA CAM इसको बोला जाता है बेसिकली। और एक नया आपके पास फाइव इयर्स का bba प्लस एमबीए है जो आपके पास कोर्स आया है। तो इंटीग्रेटेड bba प्लस एमबीए के लिए आपके पास जो है आज की डेट में IP University के अंदर ऑप्शन अवेलेबल है। तो ये आपके पास तीन चार तरीके के bba जो है यहाँ पे करने को आपको मिल जाता है। eligibility criteria के बारे में बात कर लेते हैं। तो eligibility criteria आप लोगों की क्लास ट्वेल्थ के अंदर आपकी फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ये एक स्पेसिफिक eligibility criteria है। अगर ये नहीं है तो भैया एडमिशन नहीं होगा। बेस्ट फोर के अंदर भी आपके जो है फिफ्टी परसेंट चलेंगे, ठीक है, बेस्ट फोर के अंदर भी चलेंगे। अब admission process के बारे में बात करते हैं। आज की डेट में आपके पास CUET का स्कोर है, ठीक है, चाहे वो दो सौ है, चाहे वो सौ है, चाहे वो पचास है, है ना, मैं तो यही बोल रहा हूँ जितने भी स्कोर वाले हैं और यहाँ से लेकर नीचे साढ़े सात सौ तक के स्कोर वाले स्टूडेंट सभी के लिए admission process ओपन होगा। अब इसके अंदर क्या होगा, ipu CET का जो है फर्स्ट प्रेफरेंस यूनिवर्सिटी रखते हैं, यानी कि इनका खुद का एंट्रेंस एग्जाम होता है जिसके बेसिस पे आज की डेट में इनका राउंड वन कंप्लीट हो चुका है, राउंड टू हो चुका है, राउंड थ्री हो चुका है। अब इसके बाद इनके पास जो सीट्स वैकेंट आने वाली है आफ्टर दी स्पॉट, अभी आज की डेट में स्पॉट चल रहा है, है ना। अब आप सोच रहे हो कि भैया स्पॉट भी हो रहा है, राउंड वन टू थ्री भी हो रहा है, क्या सीटें बचेंगी? बिल्कुल बचेंगी। किन कॉलेज में बचेंगी इस बारे में हम बात करेंगे। तो अब यहाँ पे देखिए आपके पास CUET यूजी जो है मेंशन है प्रायोरिटी में, यानी कि सीट जो वैकेंट रहने वाली है उसमें CUET के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन मिलने वाला है। टोटल सीट IP University के बारे में बात करें तो भैया कम से कम साढ़े सात हज़ार यानी कि आठ हज़ार लगा के चलिए भैया, आठ हज़ार सीटें कम से कम IP University के पास bba कोर्स की है। जब हम बात करते हैं भैया दिल्ली यूनिवर्सिटी की तो भैया हमारे पास कितनी सीट्स है बीएमएस की, बीबीएन सबकी मिला के एक हज़ार भी सीटें नहीं बनती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास जो है साढ़े सात सौ कुछ सीटें आती है मेरे ख्याल से बीएमएस के अंदर। तो टोटल मिला के bba, एफआईए और बीबीई मिला के जो है हज़ार से डेढ़ हज़ार के बीच में टोटल सीट्स होती है। तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। और एडमिशन का जो क्राइटेरिया यहाँ पे कोई मैथमेटिक्स की रिक्वायरमेंट नहीं है, विदाउट मैथमेटिक्स आपको यहाँ पे एडमिशन मिल रहा है। तो यहाँ पे आपके पास फोर्टी टू कॉलेजेस हैं, तो यहाँ पे आपको ईजिली एडमिशन मिलने के चांसेस होते हैं अगर आप ipu CET देते। लेकिन आप जा रहे हो CUET यूजी के थ्रू, तो क्या प्रोबेबिलिटी बनेगी उस बारे में हम बात करेंगे। तो एप्लीकेशन फॉर्म आएगा आपका पंद्रह सौ रुपये का, ठीक है। और हो सकता है कि भैया आपको सीधा ये CUET यूजी के एक स्पॉट बना के दें, यहाँ पे आपको एक साथ जो है पच्चीस सौ रुपये पे करने का मौका मिले।
अब अगर आप चाहते हैं IP University के अंदर bba कोर्स में एडमिशन लेना, तो ये बहुत ही आसान तरीके से Higher Education के साथ जुड़ के हो सकता है। जितने भी कॉलेजेस हैं जिनके अंदर जो सीट्स वैकेंट है उनके अंदर Higher Education हेल्प करता है आप लोगों को डायरेक्ट एडमिशन और काउंसलिंग का प्रोसेस अच्छे से समझने में। और इस यूनिवर्सिटी के जो जितने भी पैरामीटर्स है, चाहे वो फीस का हो, चाहे वो आपका ऑनलाइन काउंसलिंग का हो, चाहे वो आपका कॉलेज अलॉटमेंट का हो, सारी चीज़ों को जो है हम सारी चीज़ों को कवर करते हैं। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, bba को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको अपना स्टेट डालना है, अपना CUET का स्कोर मेंशन कर देना है और अपनी क्वेरी डाल देनी है, ठीक है। क्वेरी में आप अपना bba admission या फिर I want to get admission in IP university मेरा इतना स्कोर है, ये चीज़ आप मेंशन कर सकते हैं ताकि मैं आप लोगों को और अच्छे से हेल्प कर पाऊँ यहाँ पे एडमिशन लेने के लिए। तो जितने भी आज की डेट में कॉलेजेस हैं जहाँ पे आपको सीट मिल सकते हैं ईजी पीजी तरीके से, उसके बारे में हम आपको जहाँ पे जो है गाइड कर देंगे। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और हम थे अपने जो है एडमिशन के प्रोसेस की तरफ। तो पच्चीस सौ रुपये आप लोगों को यहाँ पे जो है लग सकते हैं, ठीक है, एक साथ। अब यहाँ पे वेबसाइट आपकी I P U dot A C dot in, लेकिन जो उनका admission process चलता है वो चलता है I P U admission dot N I C dot in पे आपका प्रोसेस जो है चलता है। अब आपको ऑनलाइन काउंसलिंग अटेंड करनी होगी, उसके लिए हम प्रॉपर आप लोगों को गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं, यानी कि आपको बेसिक रजिस्ट्रेशन करनी होगी, रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको चॉइस फिलिंग करने को दी जाती है। चॉइस फिलिंग में आपको टॉप टू बॉटम अपनी प्रेफरेंस शीट डालनी है कॉलेजेस की, और जिस कॉलेज में आपकी प्रोबेबिलिटी बनेगी वहाँ पे आपको एडमिशन जो है मिल जाएगा, यहाँ पे सीट वैकेंट होगी वहाँ पे आपको एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन इतनी लंबी चौड़ी लिस्ट के अंदर कौन सा कॉलेज बढ़िया है, कौन सा कॉलेज बेहतर है आपके लिए, कितनी फीस आप प्लान कर रहे हो, उन सभी चीज़ों के ऊपर हम जो है आप लोगों के साथ बात करते हैं, खुल के बात करते हैं और आप लोगों को एडमिशन हम करवाते हैं। फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं तो भैया मैं आपको बता देता हूँ नाइन्टी थाउजेंड टू वन लाख जो है पर एनम यहाँ पे फीस आप लोगों को साल की देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पे अगर आप वीडियो में पहुंच गए तो मैं आप लोगों के लिए भैया एक बहुत ही बढ़िया सी खुशखबरी बता देता हूँ। Higher Education के साथ जुड़ के जो भी लोग अपना जो है CUET के थ्रू अपना एडमिशन करवाना चाहते हैं IP University के अंदर, उनको एक खास स्कॉलरशिप मिल रही है और वो स्कॉलरशिप भी आप लोगों को इस फॉर्म के थ्रू ही मिल सकती है। तो जिसके पास भी CUET का स्कोर है, IP University के अंदर bba लेना है, पाँच से लेके बीस हज़ार रुपये तक की स्कॉलरशिप हम जो है आप लोगों को प्रोवाइड करेंगे। आप लोगों को ये एडमिशन सपोर्ट का फॉर्म फिल करना है bba कोर्स के लिए और आप लोगों को प्रॉपर गाइडेंस जो है हम प्रोवाइड करेंगे। It's not for the ipu CET candidates, it's only for the CUET candidates. तो जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको पाँच से लेके पंद्रह हज़ार के बीच में स्कॉलरशिप चाहिए, कंफर्म एडमिशन चाहिए, वो स्टूडेंट जरूर इस फॉर्म को फिल करें। CUET के थ्रू आप लोगों का IP University में कंफर्म हंड्रेड परसेंट एडमिशन जो है मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप लोगों की जो स्कॉलरशिप, अगर आप ये बोलोगे फोन करके कि भैया मेरे को तो बीस हज़ार सुना था, मैं तो बीस हज़ार दूंगा, तो it's totally depend about your class twelfth score. अगर आपका क्लास ट्वेल्थ का स्कोर अच्छा है तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, मैक्सिमम स्कॉलरशिप मिलेगी हमारी तरफ से। अगर आपका स्कोर कम है आपका एक एवरेज स्कोर है तो उसके हिसाब से आपको स्कॉलरशिप दे दी जाएगी। तो स्कॉलरशिप आप लोगों को जरूर मिलेगी। ये कुछ कॉलेजेस के लिए है, कुछ जो है स्टूडेंट्स के लिए है। तो जितने स्टूडेंट पहले आ रहे हैं उनको स्कॉलरशिप जरूर मिलने वाली है। आगे बात कर लेते हैं अलॉटमेंट प्रोसेस के बारे में। तो देखिए यहाँ पे यूनिवर्सिटी ने कुछ डोमेन्स के बारे में बात करी है। तो आप लोगों के पास क्लास ट्वेल्थ के अंदर होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। क्लास ट्वेल्थ में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। CUET के अंदर यहाँ पे आपसे एक इंग्लिश लैंग्वेज मांगा गया है, इंग्लिश लैंग्वेज आपके पास होनी चाहिए। आपने लैंग्वेज का एग्जाम दिया है, बिजनेस स्टडीज दिया है, जनरल टेस्ट दिया है, ये तीन डोमेन अगर आपने दिए हैं CUET के एग्जाम के अंदर, अगर आपने ये तीन सब्जेक्ट का एग्जाम दिया है, आप हंड्रेड परसेंट जो है एडमिशन आप लोगों का यहाँ पे हो सकता है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट आप एलिजिबल हो एडमिशन लेने के लिए। इफ इन केस अगर आपसे कोई डोमेन मिस हो गया है तो भी घबराने की जरूरत नहीं है। आप लोगों के लिए बहुत सारे bba के ऑप्शंस हैं। ठीक है, bba AI ML आपने सुना होगा, artificial intelligence and machine learning के अंदर भी एक स्पेशलाइजेशन दिल्ली एनसीआर के अंदर आपको मिल रही है। साथ में आपको इंटरनेशनल बिजनेस का सर्टिफिकेशन, फॉरेन ट्रिप्स, ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिनके अंदर आप लोगों को CUET के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन मिल सकता है। अगर आपके पास इन डोमेन्स के अंदर आपने एग्जाम नहीं दिया है तो भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। IP University और ip university के कंपेरिजन में काफ़ी अच्छे कॉलेज में हम आपको जो है एडमिशन अपना करवा के देंगे। टेंशन लेने की आप जरूरत नहीं है, आप बस फॉर्म जरूर फिल करना। It doesn't matter you have given these three domain strictly, लेकिन हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी तो भैया तीन डोमेन्स वाले की आईपी के लिए, और नॉन आईपी कॉलेजेस और आईपी जैसे बहुत ही बढ़िया कॉलेजेस के लिए हम नॉन बीएसटी स्टूडेंट्स को भी जो है कंसिडर करेंगे। तो आप लोगों को ये एडमिशन सपोर्ट का फॉर्म जरूर फिल करना है। और कुछ कॉलेजेस तो ip university के ऐसे हैं जो कि नॉन बीएसटी स्टूडेंट्स को भी कंसिडर कर लेते हैं। तो यहाँ पे बेस्ड ऑन दी मेरिट जो है सारी चीजें होती है। तो ये आप लोगों का एडमिशन का प्रोसेस IP University का CUET कोर्स के लिए, तो आप लोग जरूर इसका जो है काउंसलिंग का प्रोसेस अटेंड करेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना इज वेरी वेरी मैंडेटरी। अभी एप्लीकेशन फॉर्म को लेकर डेट्स आउट नहीं हुई है, तो जब भी इसकी डेट आउट होगी, यानी कि यूजी कोर्सेज की अभी डेट आउट नहीं हुई है, तो मैं आप लोगों को प्रॉपर गाइडेंस दूंगा कि किस तरीके से आप लोगों को इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, किस तरीके से आप लोगों को उनके ऑनलाइन काउंसलिंग में पार्टिसिपेशन करना है, चॉइस फिलिंग किस तरीके से करनी है, सारी चीज़ों को लेकर हम जो आप लोगों को हेल्प करने वाले हैं। तो बस आप बने रहिए मेरे साथ और जल्दी से जाके एडमिशन सपोर्ट के फॉर्म को फिल कर दीजिए, जो कि एक्सक्लूसिवली कुछ स्टूडेंट्स के लिए लिमिटेड सीट्स हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, thank you so much.